रामू गुस्से में घर से निकलकर कहीं जा रहा था क्योंकि सुबह सुबह ही दोनों पति पत्नी में झगड़ा हो गया था।
जब देखो तब सुबह सुबह मुझसे लड़ाई झगड़ा करने लगती है। अरे उसे क्या लगता है कि मुझे कोई टेंशन नहीं है? अरे मैं भी चाहता हूं कि अपने परिवार को एक अच्छा जीवन दूं, पर क्या करूं, कभी कभी बहुत लाचार हो जाता हूं। मैं दिन भर में दिहाड़ी मजदूरी करता हूं, उसके बावजूद मुझे इतने पैसे नहीं मिल पाए कि मैं अपने घर परिवार को अच्छे से खुश रख पाऊं।
रामू बहुत गुस्से में था। वो एक नारियल के पेड़ के नीचे जाकर बैठ जाता है और बकबक करने लगता है।
आज मैं काम पर ही नहीं जाऊंगा, सारा दिन इसी नारियल के पेड़ के नीचे बैठा रहूंगा मैं। काम करने के बावजूद सारा दिन अपनी बीवी की खरी खोटी सुनते रहो कि मैं कुछ करता ही नहीं है। अगर ऐसा है तो यही सही।
तभी एक नारियल रामू के सर पर गिरता है। नारियल से रामू को सर में चोट लग जाती है। रामू गुस्से में उस नारियल को उठाकर वहीं पास में एक नदी थी, उसमें फेंकने जाता है। तभी नारियल से आवाज आती है।
अरे रामू रुको, लगता है बहुत ज्यादा ही गुस्से में हो तुम। अरे ये क्या, तुम तो इंसानों की तरह बोल रहे हो। देखो अगर तुम मुझसे कोई फालतू का हंसी मजाक करना चाहते हो ना, तो मैं तुम्हें पहले ही बता रहा हूं कि मेरा दिमाग बहुत खराब है, बहुत गुस्से में हूं मैं। अभी मुझसे मजाक करना तुम्हारे लिए बहुत महंगा पड़ सकता है। अरे बाबा शांत हो जाओ, ज्यादा गुस्सा करना सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। और वैसे भी मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो तुम मुझसे इतना ज्यादा गुस्सा हो? एक तो मैं वैसे ही परेशान हूं, ऊपर से थोड़ी देर में खुद को शांत करने के लिए नारियल के पेड़ के नीचे आकर बैठा ही था, ऊपर से तुम अपना भारी भरकम भार लेकर मेरी खोपड़ी पर गिर गए। गिरने के लिए इस दुनिया में जगह कम पड़ गई थी क्या? है? मेरी खोपड़ी मिली थी क्या तुम्हें गिरने के लिए? है? अरे बाप रे, तुम तो बहुत ज्यादा गुस्सा हो। वैसे मुझे माफ करना, वो तो गलती से मैं गिर गया, वरना मेरा कोई इरादा नहीं था तुम्हारी खोपड़ी पर गिरने का। अ, वैसे ये बताओ तुम परेशान क्यों हो? मैं तुम्हें क्यों बताऊं कि मैं परेशान क्यों? मेरी परेशानी जानने के बाद तुम मेरा मजाक उड़ाओगे, यही चाहते हो ना तुम? अरे नहीं बाबा, मुझे तुम्हारा मजाक बनाकर क्या मिलेगा? वैसे भी मैं तुम्हारी तरह इंसान थोड़ी हूं, मैं तो एक जादुई नारियल हूं। अगर चाहते हो तो मुझे अपनी परेशानी बता सकते हो, क्या पता मैं तुम्हारी कोई मदद कर पाऊं। अब क्या बताऊं मैं तुम्हें, एक तो मैं वैसे ही गरीब हूं, अपने पूरे परिवार को एक अच्छा जीवन देने के लिए दिन रात मेहनत करता हूं, ऊपर से जो भी थोड़े बहुत पैसे कमा कर लाता हूं उसके लिए मेरी बीवी रोज मुझे ताने देती है। उसे ऐसा लगता है कि मैं कुछ करता ही नहीं, सारा दिन इस तपती धूप में मटर गश्ती करता हूं। अच्छा तो ऐसी बात है, कोई बात नहीं, अब से तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब से मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा और हमेशा तुम्हारी मदद करूंगा, क्योंकि मैं तो एक जादुई नारियल हूं और मुझे तो हर जरूरतमंद लोगों की मदद करने में बहुत खुशी मिलती है।
जादुई नारियल पाकर रामू बहुत खुश था और वो उस नारियल को अपने घर ले जाता है और अपने घर के मंदिर में रख देता है। ऐसे ही अगली सुबह रामू के घर कर्जदार आता है और वो रामू से कहता है,
अरे ओ रामू, ए कहाँ मर गया निकम्मे? अरे भाई पैसे देने का मन नहीं है क्या तेरा, है? देख रहा हूँ धीरे धीरे तीन महीने गुजर गए, लेकिन तूने अभी तक का आधा पैसा भी मुझे वापस नहीं किया है। अरे चाहता क्या है तू, है कि पूरे गांव के सामने मैं तेरी बेइज्जती करूं? अरे मालिक, मैं क्यों चाहूंगा कि आप मेरी बेइज्जती करो? आपको तो पता ही है कि मेरे घर के हालात अभी कुछ ठीक नहीं है। दिन का मुश्किल से पाँच सौ रुपये कमा लेता हूँ और उसी से जैसे तैसे अपना और अपने परिवार का गुजारा कर रहा हूँ। और रही बात आपके पैसों की, तो आप उसकी भी चिंता मत करो, मैं समय रहते ही आपके पैसे आपको वापस कर दूंगा। अबे समय रहते अब कौन सा समय आएगा बे, हैं तेरे पैसे देने का? बता। एक तो तीन महीने निकल गए, तीन महीने में तूने अब तक एक रुपया नहीं दिया है। कभी कभी तो लगता है कि तेरे मन में मेरे पैसों को लेकर बेईमानी आ गई है। मेरा नाम रामू है और आज तक मैंने कभी बेईमानी नहीं की है। रही बात आपके पैसों की, तो
पहले तो रामू कर्जदार के आगे हाथ जोड़ रहा था, फिर रामू को एकदम से वही जादुई नारियल याद आता है। रामू अपने घर के मंदिर में जाता है और जादुई नारियल से बोलता है।
जादुई नारियल, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। अभी मेरे घर पर कर्जदार आया है। कर्जदार को पैसे देने के लिए मेरे पास बिल्कुल भी पैसे नहीं है, इसलिए मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। तुम कुछ करो ना जादुई नारियल, ताकि हमेशा के लिए मैं इसे अपने घर से भगा दूं। रात में दम कर दिया है इस नालायक ने। अरे रामू, तुम चिंता मत करो, अभी मैं तुम्हें पैसे देता हूं।
जादुई नारियल रामू को कर्ज चुकाने के लिए पैसा दे देता है। रामू तुरंत वो पैसे कर्जदार को देते हुए कहता है।
ये लो, ये रहे तुम्हारे पचास हजार रुपए। इन्हीं चंद पैसों के लिए तुम मुझे उल्टा सीधा बोल रहे थे ना? लो, आज मैंने तुम्हारा सारा हिसाब किताब खत्म कर दिया है। आज के बाद दोबारा मेरे दरवाजे पर मत आना, बता रहा हूं। तू तो बड़ा साध है रे, हैं? अभी तो बड़ा बेबस बन रहा था, हाथ जोड़कर मुझे अपनी गरीबी का गीत गा रहा था, और अचानक से इतने सारे पैसे कहां से आ गए रे तेरे पास, हैं? कहीं कोई तिजोरी की चाबी लग गई है क्या तेरे हाथ? मैंने तुम्हें तुम्हारे पैसे वापस कर दिए ना, अब चुपचाप अपने घर जाओ। पैसे कहां से आए या फिर मैं कहां से पैसों का इंतजाम करके लाया हूं, तुम्हें इससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए।
रामू की बात सुनकर कर्जदार को गुस्सा आ जाता है और वो गुस्से में वहां से चला जाता है। ऐसे ही एक दिन रामू की पत्नी काजल अपनी माँ से फोन पर बात कर रही थी। अरे माँ, अब मैं क्या बताऊं तुम्हें, जब से मेरी शादी ऐसे फटेहाल पति से हुई है ना, तब से तो मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई है। अरे अगर यही शादी मैंने किसी अमीर घर में की होती तो शायद आज मुझे एक एक रुपए के लिए रोना नहीं पड़ता। अरे बेटा, रामू जैसा भी है, है तो तेरा पति, और अपने पति की बेइज्जती नहीं करते, चाहे पति दस कमाए या दस लाख, पत्नी को उसी में खुश रहना चाहिए। माँ, मैं फिल्मी बातों में बिल्कुल भी यकीन नहीं रखती। आपको तो पता ही है, प्यार से पेट नहीं भरता। पेट भरने के लिए अक्सर इंसान को रोटी ही चाहिए और रोटी फ्री में नहीं मिलती। रोटी कमाने के लिए इंसान को मेहनत करनी पड़ती है और मेहनत तो मेरे पति से होने वाली है नहीं। तभी वहां रामू आता है और अपनी पत्नी से कहता है।
बहुत हो गया तुम्हारा, कितने पैसे चाहिए तुम्हें? जब देखो तब पैसों के लिए मुझे सबके सामने बेइज्जत करती रहती हो।
अरे जाओ ना, अगर इतना ही है तो अभी के अभी मुझे दस हजार लाकर दे दो, घर में राशन भी डलवाना है और मुझे अपने लिए दो तीन साड़ियां भी खरीदनी है, कपड़े नहीं है मेरे पास पहनने के लिए ठीक ठाक।
ठीक है रुको तुम, अभी बताता हूं मैं तुम्हें।
रामू तुरंत घर के मंदिर में जाता है और जादुई नारियल से फिर से पैसे मांगने लगता है। जादुई नारियल रामू को पैसा दे देता है। रामू उन पैसों को अपनी बीवी को दे देता है। पैसे देखकर काजल खुश तो होती है, पर उसे अपने पति पर शक होने लगता है। कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरा पति लोगों के घर में जा जाकर चोरी करने लगा है। अब तो मुझे कैसे भी अपने पति के ऊपर नजर रखनी होगी, तब जाकर ही मुझे हकीकत पता चलेगी। ऐसे ही अब काजल अपने पति के ऊपर नजर रखने लगती है और एक दिन काजल को जादुई नारियल के बारे में पता चल जाता है। जादुई नारियल देखकर काजल बहुत खुश होती है और काजल के मन में लालच आ जाता है। अच्छा, तो ये सब जादुई नारियल का कमाल है। अब तो मैं इस जादुई नारियल की वजह से बहुत अमीर बन जाऊंगी। अब तो मैं जादुई नारियल की मदद से खुद को इस पूरे गांव की महारानी बनाऊंगी। काजल तुरंत जादुई नारियल के पास जाती है और जादुई नारियल से कहती है, हे जादुई नारियल, क्या तुम मेरी सभी इच्छाओं को पूरा कर सकते हो?
हाँ हाँ, मैं तुम्हारी सभी इच्छाओं को पूरा कर सकता हूं। बताओ, मैं तुम्हारी कौन सी इच्छा पूरी करूं?
मैं चाहती हूँ कि मैं बहुत सुंदर हो जाऊं और इस गांव की राजकुमारी बनना चाहती हूँ। मैं पूरे गांव पर राज करना चाहती हूँ। मेरे पास किसी भी चीज की कोई कमी ना हो। सबसे अमीर और सबसे खूबसूरत राजकुमारी बनना चाहती हूँ मैं। जादुई नारियल अपनी जादुई शक्तियों से काजल को बहुत ही ज्यादा खूबसूरत बना देता है। साथ ही उसे पूरे गांव की सुंदर सी राजकुमारी बनाकर उसे एक बहुत ही खूबसूरत सा महल बनाकर दे देता है। काजल अब राजकुमारी बनकर अपने महल और पूरे गांव पर राज करने लगती है। तभी उसके पास रामू आता है और रामू अपनी पत्नी से कहता है,
काजल, ये सब क्या है? अचानक से तुमको क्या हो गया है?
देखो, अपनी जुबान संभाल कर बात करो। मैं इस गांव की राजकुमारी हूँ, इसलिए मुझे महारानी कहकर पुकारो। अगर मुझे गुस्सा आ गया तो मैं तुम्हें अभी सलाखों के पीछे डलवा दूंगी।
अरे भाई, तुम ये कैसे भूल सकती हो कि मैं तुम्हारा पति हूं? और ये सब क्या है? कहीं ऐसा तो नहीं कि तुमने जादुई नारियल से अपनी इच्छाओं को पूरा करवाया हो? देखना, लालच बहुत बुरा होता है, और कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हें आगे जाकर ये सब बहुत महंगा पड़ जाए।
<laughs> वो जादुई नारियल अब मेरे पास है, अब वो मेरा गुलाम है। तू चाह कर भी मेरा कुछ नहीं कर सकता और अब मुझे तेरे जैसे फटेहाल पति की जरूरत नहीं है। निकल जा मेरी जिंदगी से।
चलो अच्छा हुआ, कम से कम तुम्हारा असली चेहरा तो सामने आया।
हाँ हाँ, यही है मेरा असली चेहरा। काजल के इतना बोलते ही जादुई नारियल तुरंत अपनी जादुई शक्तियों से काजल को फिर से पहले जैसा कर देता है। ये देख काजल हैरान हो जाती है। तभी जादुई नारियल काजल से कहता है,
तुम्हें क्या लगा कि तुम जादुई शक्ति से मुझे अपना गुलाम बना सकती हो?
ऐसा कभी नहीं होगा। जादू सिर्फ और सिर्फ अच्छे लोगों के लिए होता है। मैंने ये जो कुछ भी किया वो तुम्हारी हकीकत को सामने लाने के लिए किया था।
जादुई नारियल काजल को हमेशा हमेशा के लिए पहले जैसा बना देता है। तो वहीं अब राजू जादुई नारियल की मदद से एक अमीर आदमी बन जाता है। काजल बार बार राजू से माफी मांगती है, लेकिन राजू उसे माफ नहीं करता, बल्कि उसे अपनी जिंदगी से हमेशा हमेशा के लिए दूर कर देता है। और इस तरह से राजू अकेले ही हंसी खुशी अपने जीवन में आगे बढ़ता है।